आज की डेट में टाइपिंग करके पैसा कौन नहीं कमाना चाहता, लेकिन जब दिक्कत आती है उस वेबसाइट को सर्च करने की या उस एप्लीकेशन को सर्च करने की जो कि आपको जेन्युइनली टाइपिंग के पैसे दे। तो दोस्तों आज मैं आप लोगों को कैसे टाइपिंग प्लेटफॉर्म के बारे में बताने वाला हूं, जिस टाइपिंग प्लेटफॉर्म के ऊपर आप सभी लोग डायरेक्टली चाहे तो अपनी मनपसंद कंपनी में और साथ के साथ मनपसंद प्रोजेक्ट के हिसाब से काम कर सकते हैं। अगर आपके पास है एक मोबाइल या आपके पास है एक डेस्कटॉप, अगर आपके पास डेस्कटॉप है तो आप बहुत ही आसानी से काम कर पाएंगे। अगर आपके पास मोबाइल है तो थोड़ी सी समस्या हो सकती है, लेकिन आप 100% वहां से भी काम कर सकते हैं। और ये काम कोई नहीं दोस्तों, डायरेक्टली आपको कंपनी की तरफ से मिलने वाला है, जो कि प्रॉपरली वर्क from home काम होने वाला है। कुछ लोगों के कमेंट्स रहेंगे कि सर क्या ये काम जो है डायरेक्टली वर्क from home है और साथ के साथ क्या ये 18 प्लस के नीचे वाले लोग कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं, जो भी लोग 18 प्लस से नीचे हैं और ये वो वीडियो देख रहे हैं तो किसी अपने बड़े का डॉक्यूमेंट लगा के यहाँ पे काम कर सकते हैं। चलिए मैं आपको एक एग्जाम्पल दिखाता हूं। गूगल के अंदर सर्च करते हैं paragraph on pollution. Paragraph of pollution search करने के बाद यहां पे आप देखेंगे तो लाखों पेजेस आपको देखने को मिलेंगे, जिन पेजेसों को प्रमोट भी किया जा रहा है पैसे लेके, मतलब कि इसकी डिमांड अभी है मार्केट में। अलग-अलग टॉपिक पे अलग-अलग चीजों पे डिमांड चलती रहती है, तो इन्हीं चीजों को टाइप करने वाला कोई ना कोई तो होगा ही होगा। तो आपको सेम एज इट इज ऐसे ही काम करना है, बस आपको अपने वर्ड पैड पे आना है। अगर आप मोबाइल यूजर है तो भी बहुत आसानी से यहाँ पे वर्क करा जा सकता है। अभी चलिए हम बात करते हैं वो ऐसी कौन सी वेबसाइट है, वो ऐसा कौन सा प्लेटफॉर्म है जहां पे आप अर्निंग कर सकते हो। तो पहले मैं आपको कुछ एग्जांपल्स दिखा देता हूं। देख सकते हैं ऐसे ऑन पॉल्यूशन पे लिखा हुआ है इन लोगों ने, तो इसे भी टाइप करने वाला कोई ना कोई पब्लिक तो होगी होगी। यहाँ पे एडवर्टीजमेंट चल रही है और उसकी अर्निंग इसके ऑनर को जा रही है। तो बेसिकली आपको काम करना है डायरेक्टली कंपनी से, कंपनी से आप प्रोजेक्ट बेस भी काम कर सकते हो और चाहो तो कंपनी से आप डायरेक्टली जॉब के हिसाब से भी काम कर सकते हो। पूरा प्रोसीजर प्रैक्टिकली बताने वाला हूं, इस वेबसाइट के बारे में एक एक चीज बताने वाला हूं और काम कैसे मिलने वाला है वो भी चीजें आपको बताने वाला हूं। तो दोस्तों ज्यादा जल्दी नहीं करनी है, आप सभी लोगों को गूगल पे सर्च कर लेना है glassdoor.co.in। अब glassdoor.co.in करने के बाद यहां पे बहुत लंबा प्रोसीजर है, मैं अगर आपको बताऊं बहुत लंबा प्रोसीजर है अगर आप अपने हिसाब से चलेंगे, लेकिन यहां पे अगर मैं आपको प्रोसीजर बताऊंगा तो बहुत आसानी से अपनी आप एक मन चाही जॉब, वो भी वर्क from home में टाइपिंग का वर्क यार 101% ढूंढ पाओगे। लेकिन आपको यार क्या करना है, इस वीडियो को कर देना है एक लाइक यार, एक प्यारा सा सब्सक्राइब कर देना है, एक कमेंट करके आप बता सकते हैं कि इस टाइप की वीडियो चाहिए तो हम आगे भी ऐसी वीडियो लाते रहेंगे। अब ग्लासडोर वेबसाइट के ऊपर काम क्या है, बेसिकली इस वेबसाइट के ऊपर काम क्या है, सबसे पहले आपको कंटिन्यू विद गूगल पे क्लिक कर लेना है। आपको अपनी एक मेल आईडी सिलेक्ट कर लेनी है। मैं यहाँ पे अपनी एक मेल आईडी सिलेक्ट कर लेता हूँ और ड्यू टू सिक्योरिटी रीजन पे मैंने अभी हाइड किया था। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसे आप अपने मेल टाइप पर वो कर दिया, अब यहाँ पे आ रहा है जॉब टाइटल, यहाँ पे सिलेक्ट करना है आपको। अब जॉब टाइटल का यहाँ पे जो चीजें मैं आपको बता रहा हूं ना, वही चीजें आप सिलेक्ट करोगे तो आपको प्रोजेक्ट वाइज काम मिलेगा। अगर यहाँ पे आप, मैं कह रहा हूं अगर आप सात से दस दिन यहाँ पे अगर आप आ रहे हो और यहाँ पे आप काम देख रहे हो तो जेन्युइनली आपको काम तो यहाँ पे मिलने वाला है। अब जॉब टाइटल के ऊपर जो मैं चीज कह रहा हूँ वही चीजें आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेनी है। यहाँ पे आपने सिलेक्ट करना है कंटेंट राइटर। अब लोकेशन मेरी है दिल्ली की, मैं यहाँ पे डालूंगा दिल्ली और यहाँ पे इंडिया, ठीक है, दिल्ली इंडिया। अब एक चीज मैं आपको और बता दूं, यहाँ पे आपको पूरा स्टेट लेना है। अगर आप किसी लोकेशन पे हो पर्टिकुलर, उस लोकेशन को नहीं लेना, आपको पूरा स्टेट लेना है। अगर आप मुंबई से हो मुंबई डालोगे, कर्नाटका से हो कर्नाटका, मैं दिल्ली से हूं तो मैं दिल्ली डालता हूं। अब यहां पे मेरे से पूछा जा रहा है मोस्ट रिसेंट एम्प्लॉयर, जो डिटेल मैं यहां पे फिल कर रहा हूं ना वही डिटेल आपको फिल करनी है, ये मैं पहले आपको बता दूं। और अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है ना दोस्त, क्योंकि यहां पे आपको काम मिलने वाला है हंड्रेड एंड वन परसेंट, लेकिन यार थोड़ी सी तो मेहनत लगेगी, इस चीज को समझो। यहाँ पे मोस्ट रिसेंट एम्प्लॉयर की बात करी जा रही है, यहाँ पे आपको डाल लेना है फ्रीलांसर डॉट कॉम। जो चीज मैं बता रहा हूं वो चीज आप लोगों को एक एक चीजें फॉलो कर लेनी है। यहाँ पे आएगा आपका फ्रीलांसर और यहाँ पे डॉट कॉम, आपने ये चीजें डाल देनी है, ऑटोमेटिकली आपके पास एक आ जाएगा। ये देखिए फ्रीलांसर डॉट कॉम, इसको सिलेक्ट कर लिया है। उसके बाद पूछा जा रहा है एम्प्लॉयमेंट स्टेटस, यहाँ पे एम्प्लॉयमेंट स्टेटस आपको डाल देना है, आप पार्ट टाइम थे, ये चीज आपने डालनी है। यहाँ पे कंटिन्यू कर लेता हूं एंड कंटिन्यू करने के बाद मेरे सामने अलग इंटरफेस आएगा। अब इस इंटरफेस के ऊपर क्या करते हैं लोग, काफी ज्यादा लोग क्या करेंगे, अपना बेस पे ज्यादा डाल देते हैं कि उनको पैसे ज्यादा चाहिए और उनसे काम करना है कम। मेरे दोस्त यहाँ पे आपको पैसे कम डालने हैं और काम चाहिए ज्यादा, ठीक है। ये चीज लेके चलोगे तो अच्छे से काम करना होगे, वरना आप यहां से कुछ भी काम नहीं कर पाओगे। पहले क्लियर कर दूं, अगर मेरी बात सच लग रही है तो एक चीज पूछना चाहूंगा आप सभी लोगों से कि आप कितनी ही सर्वे वेबसाइट देख लो, आप कितनी ही वीडियो देख लो, सब बताएंगे कि यहां पे आप हजारों रुपए अर्निंग कर सकते हो, इधर लाखों रुपए अर्निंग कर सकते हो। मेरे भाई ऐसा नहीं है, दिल से बता रहा हूं आप सभी लोगों को, कुछ ही वेबसाइट है और कुछ ही तरीके हैं उन वेबसाइट के अंदर काम करने के। जैसे इस वेबसाइट के अंदर मैं आपको काम करने का तरीका बताने वाला हूं। यहां पे आपने क्या करना है, जो बेस पे पे सिलेक्ट करना है, ज्यादा लालच मत करना, दस हजार रुपए डाल देना। यहां पे करना है सिलेक्ट योर टाइप, ठीक है, तो आप पर ईयर या पर मंथ, यहां पे आपने डालना है पर मंथ। दस हजार रुपए चाहिए पर महीने के हिसाब से टाइपिंग करना है, दो से तीन घंटे काम करके अर्निंग कर सकते हो। इंडियन रुपी सिलेक्ट करोगे, यूएसडी मत कर देना यार। और यहां पे आपको डाल देना है अपना मेल एंड फीमेल, तो यहां पे मैं मेल हूं, मैं मेल डाल देता हूं। एंड यहां पे मेरे से एक्सपीरियंस पूछा जा रहा है, मिनिमम दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, नहीं है कोई बात नहीं, बन जाएगा, ठीक है। लेकिन do you get a bonuses of tip और सेल, इस चीज को आपको नो कर देना है और सबमिट के ऊपर क्लिक कर देना है। अब जैसे ही आप यहाँ पे सबमिट के ऊपर क्लिक करोगे, आपके सामने एक रेटिंग का ऑप्शन आएगा कि जो पिछली आपकी कंपनी थी फ्रीलांसर डॉट कॉम में जो आप काम कर रहे थे वो आपको कैसा लगा। यहाँ पे आपने इसकी रेटिंग डाल देनी है और कंपनी के बारे में लिख देना है बढ़िया तरीके से। तो यहाँ पे एंड इन सभी चीजों को लिखने के बाद आपको सबमिट एंड रिव्यू के ऊपर क्लिक कर देना है। बहुत इजी प्रोसीजर है, बहुत सिंपल प्रोसीजर है। अब इस पेज के ऊपर जब आप रिडायरेक्ट हो जाओगे तो यहां पे आपको ये कुछ भी चीजें सिलेक्ट नहीं करनी है, डायरेक्टली सबमिट और रिव्यू के ऊपर क्लिक कर दोगे। थैंक्स फॉर कंट्रीब्यूटिंग आपका ऑप्शन आ गया। अब आपको अपनी मेल आईडी के ऊपर चला जाना है और आपके सामने बहुत सारा ऐसा कंटेंट राइटिंग का काम आ जाएगा जो कि आप यार थक जाओगे करते करते, लेकिन यहाँ पे काम रुकने वाले नहीं है। अब एक चीज मैं आपको और बताने वाला हूं इस वीडियो के अंदर, वीडियो को छोड़ के मत जाना। अगर अभी तक वीडियो देखी है ना यार, तो जो चीज बताने वाला हूं सबसे ज्यादा कीमती और सबसे ज्यादा काम आएगी। यहां पे मैं इसको क्या करूंगा, सी ऑल जॉब्स के ऊपर क्लिक करूंगा एंड मेरा अकाउंट इज सक्सेसफुली क्रिएटेड। अब मुझे क्या करना है इसकी बात आप लोग ध्यान से समझ लेना। यहां पे क्या करना है, देखिए मेरे सामने काफी सारी जॉब आ गई है, 585 जॉब है। अब बात आती है कि यहां पे सारी जॉब है वो 100% एलिजिबल नहीं है उसके लिए, मैं पहले बता दूं। अब क्या करते हैं लोग वाग, इनके अंदर जॉब अप्लाई कर देंगे और रैंडमली यार अगर कैसे भी डाटा वाटा इन लोगों को मिल जाता है, जो लाइक फ्रॉड लोग भी होते हैं कुछ कुछ, उनको डाटा मिल जाएगा और वो डायरेक्टली कॉल करेंगे सर इतना पे कर दो। मैं स्ट्रिक्टली कह रहा हूं और अवॉइड करना है उन लोगों को जो आपसे पैसा मांगे आपके काम के लिए, आपको सिंगल रुपीज भी नहीं देना है। प्लीज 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 रिक्वेस्ट करके बोल दूं पूरे वीडियो में और पूरे यूट्यूब पे, किसी भी जॉब के लिए एक रुपए भी आपको नहीं देना है। अभी यहां पे जो आपको काम मिलेगा ना वो बहुत आसानी से मिलेगा। यहां पे आप देख सकते हैं ना, रोजगार हिंदी डॉट कॉम कोई वेबसाइट है, इसके लिए यार इन्हें कंटेंट राइटिंग का कोई बंदा चाहिए, ठीक है, जिसको ना पार्ट टाइम आवर्स है 42 आवर्स Per week, मतलब 42 घंटे Per week कर सकते हैं। सैलरी यार ये लोग ज्यादा नहीं दे पाएंगे, ये लोग 100 रुपए पर डे की सैलरी दे पाएंगे आप लोगों को, लेकिन यार इतने में ना कुछ लोगों का तो काम चले जाएगा। इजी अप्लाई के ऊपर क्लिक कर लेना है। इजी अप्लाई पे क्लिक करोगे, यहां पे अपनी डिटेल डालोगे, आप सभी लोग अपना अटैचमेंट डालोगे रिज्यूम का, आप सभी लोगों को जल्दी से जल्दी कांटेक्ट आ जाएगा। अब बात आती है लोगों से कांटेक्ट करने के बाद ये नहीं है कि आपको जॉब ही करना है, आप लोगों जैसी लोगों से कांटेक्ट हो जाए आप उनसे बात करो कि सर हम एक लीगली तौर से मिल लेते हैं आपके साथ और एक काम करते हैं, अब हम स्टार्ट करते हैं एक जेन्युइन वर्क जिसपे आप मेरे को प्रोजेक्ट दो, मैं आपको प्रोजेक्ट कंप्लीट करवा के वर्क करूंगा। तो आप सिंगल के साथ साथ अपने साथ और लोगों को भी ले सकते हो और उनको काम दिला सकते हो और अच्छी खासी पार्ट टाइम इनकम घर बैठे जनरेट कर सकते हो। तो यार ये मेरा ओपिनियन भी समझो और एक मेरी एडवाइस भी समझो कि जितने भी वेबसाइट है फालतू वेबसाइटों में मत जाओ, इन वेबसाइट पे आओगे ग्लास डोर पे यहाँ पे लोग मिल जाएंगे, जो भी लोग मिल जाए अगर वो जॉब के लिए ऑफर दे रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, अगर जॉब के लिए अगर थोड़ा और बढ़ के काम करना है तो बेसिकली आपको वही करना है कि उनसे कॉन्ट्रैक्ट ले लेना है और अच्छा खासा पैसा कमाना है। तो दोस्तों कैसी लगी ये वीडियो, अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करके जाना, लाता रहूंगा ऐसी अच्छी अच्छी वीडियो। जब तक के लिए जय।